हेलो गाइस, technical_knowlege में आपका स्वागत है। गाइस आज की जो अपडेट वो bhel_jhanshi यानी कि भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड झांसी की तरफ से। गाइस इसमें ITI diploma ग्रेजुएशन वालों के लिए अप्रेंटिसशिप की Recruitment निकल के आई हुई है। हम हैं इसकी ऑफिशियल साइट पर। जैसे ही नीचे स्क्रॉल डाउन करते हैं आप देख सकते हैं ट्रेड अप्रेंटिसशिप 2022-23 बैच हेतु विज्ञापन दिया हुआ है। स्नातक और तकनीशियन अप्रेंटिसशिप यानी कि ग्रेजुएट और टेक्नीशियन अप्रेंटिसशिप जो कि डिप्लोमा और ग्रेजुएशन वालों के लिए होती है, 2022-23 बैच हेतु विज्ञापन। हम यहाँ पे ये दोनों पीडीएफ डाउनलोड कर लेते हैं और आपके साथ डिस्कस करते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं हमने ये ITI वालों की पीडीएफ डाउनलोड कर ली है। आप देख सकते हैं फिटर की नंबर ऑफ वैकेंसी 23 मिलने वाली है, टर्नर की 2, मशीनिस्ट की 3, इलेक्ट्रॉनिक की 2, इलेक्ट्रीशियन की 18, वेल्डर गैस एवं इलेक्ट्रिकल की 8, ड्राफ्ट्समैन मैकेनिक की 3, programming and system administration assistant पासा की 2। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 61 होने वाली है। आपको जो अप्रेंटिसशिप की अवधि होती है 1 साल के लिए होती है। अनिवार्य अर्हता गाइस हम ITI वाले में बात कर लेते हैं, यही अर्हता आपको डिप्लोमा और ग्रेजुएशन वालों में भी होने वाली है। हाई स्कूल में आपको जो सामान्य एवं अन्य पिछड़ा वर्ग यानी कि ओबीसी वालों के लिए 60% या उससे अधिक होना चाहिए, एससी एसटी को 55% या उससे अधिक होना चाहिए। दिनांक आपका 1/10/2022 के अनुसार 18 वर्ष से कम व 27 वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए। एनसीवीटी या एससीवीटी से 2020 से लेकर 2022 के मध्य आपका ITI होना उत्तीर्ण होना जरूरी है। अगर आप झांसी के कर्मचारी यानी कि मृतक या सेवानिवृत्त या कार्यरत हैं तो आपको 3 साल का रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा। चौथा जो पॉइंट इसमें होने वाला तो सामान्य एवं ओबीसी कैंडिडेट को ITI में 60% या उससे अधिक होना चाहिए और एससी एसटी को 55% या उससे अधिक होना चाहिए। 5 पॉइंट में बात करते हैं तो इसमें आपको कोई भी अप्रेंटिसशिप नहीं होना चाहिए, कि इसके पहले आपका कोई भी अप्रेंटिसशिप या आप प्राइवेट कंपनी में कोई भी एक्सपीरियंस न लिए हों। आपका ITI के द्वारा अस्थायी अंक तालिका नहीं होना चाहिए और W W apprenticeship dot G O V dot in में आपको पंजीकृत होना चाहिए, यानी कि आप पंजीकृत कर सकते हैं जो भी पंजीकृत ना हो। एज रिलैक्सेशन के बारे में बात करें तो एससी एसटी को 5 साल का, ओबीसी को 3 साल का और आपको शारीरिक विकलांगता को 10 वर्ष का, ईडब्ल्यूएस को कोई भी एज रिलैक्सेशन नहीं मिलने वाला है। आर्थिक रूप से जो कमजोर है उनको आपका प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना होगा। BHEL Jhanshi में हमने बता दिया आपको 3 वर्ष का आपका रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा। जैसे कि आप 2020 से 2022 के पास आउट हैं या उसके बाद के भी पास आउट हैं या उसके पहले के पास आउट हैं तो भी इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। सबसे अच्छी बात गाइस है कि चयन पात्र एवं उम्मीदवार द्वारा लिखित परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर मेरिट लिस्ट के अनुसार किया जाएगा, यानी कि आपका सिलेक्शन जो है रिटन बेस पर पूरा का पूरा डिपेंड करेगा, आपके परसेंटेज पर डिपेंड नहीं करेगा। चयन मेरिट लिस्ट आपको यही आपको official site H T T P J यानी कि झांसी भेल डॉट कॉम पर मिल जाएगी। ये साइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब आपको guys step by step apply कैसे करना है। प्रथम चरण में आपका अप्रेंटिसशिप साइट में रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, यानी कि ITI वालों के लिए अप्रेंटिसशिप, बाकी आपका एमएचआरडी में डिप्लोमा और ग्रेजुएशन वालों के लिए। उसके बाद द्वितीय चरण में आपका अप्रेंटिसशिप में आपको क्या करना है, स्टेबलाइज में सर्च करना और लिखना है bhel_jhanshi, वहाँ पर क्लिक करके आपको जो भी ट्रेड है उस पर अप्लाई कर देना है। तृतीय चरण में आपको ये भेल की ऑफिशियल साइट पर आके ट्रेड अप्रेंटिसशिप यानी कि IT apprenticeship के अंतर्गत उपलब्ध ऑनलाइन आवेदन यानी अप्लाई ऑनलाइन आपको डाउनलोड करना है। उसके बाद एक्नॉलेजमेंट आपको ये सबमिट करके रख लेना है।
फाइनल स्टेप जो आपका उपर्युक्त अभ्यर्थी जो कि विज्ञापन की सभी अर्हता को पूर्ण करता हो, ITI में प्राप्त अंकों के आधार पर सभी प्रकार की रिक्तियों एवं श्रेणी के एक रेशियो दस, यानी कि जो आपका रिटन एग्जामिनेशन होने वाला है वन रेशियो टेन में होने वाला है रिटन एग्जामिनेशन, क्योंकि इतने सारे कैंडिडेट को अप्रेंटिसशिप के लिए वो एग्जाम नहीं करा सकते हैं, तो जो आपका रिटन एग्जामिनेशन होने वाला है वो आपका परसेंटेज बेस पर होगा। अभ्यर्थी का अंतिम चयन लिखित परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर किया जाएगा। अगर दोनों लोगों के सेम सेम है, सेम कैटेगरी है, तो उनके ITI में जो भी अधिक है तो उनको वरीयता दी जाएगी। यदि उसमें से भी समानता पाई जाती तो ऐसी स्थिति में अधिक आयु वाले अभ्यर्थियों को वरीयता दी जाएगी। लिखित परीक्षा हेतु चयनित अभ्यर्थी की सूची एवं लिखित परीक्षा के उपरांत अंतिम सूची फाइनल सिलेक्शन लिस्ट आपको इस साइट पर उपलब्ध हो जाएगी। अब बात कर लेते हैं डिप्लोमा और ग्रेजुएशन वालों के लिए। ग्रेजुएशन वालों के लिए देख सकते हैं इलेक्ट्रिकल में एक नंबर वैकेंसी, मैकेनिकल में दो, इलेक्ट्रॉनिक में भी एक, सिविल में एक, टोटल पद आपको पाँच मिलने वाले ग्रेजुएशन वालों के लिए। टेक्नीशियन यानी कि जो डिप्लोमा वालों के लिए है, इलेक्ट्रिकल में दो, मैकेनिकल में दो, इलेक्ट्रॉनिक्स में दो और इंस्ट्रूमेंटेशन में एक। गाइस इसमें आपका रिटर्न बेस पर आपका सिलेक्शन होने वाला है, तो आप अप्लाई जरूर करिएगा अगर आप इंटरेस्टेड हैं अप्रेंटिसशिप करने में। गाइस इंपॉर्टेंट बात करते हैं एक इंपॉर्टेंट नोट की, तो विगत वर्षों में अनुभव के आधार पर जिसमें प्रदेश के बाहर अभ्यर्थी चयन उपरांत संस्थान में उपस्थित नहीं हुए हैं, प्रबंधन द्वारा निर्णय लिया गया है कि उक्त भर्ती में यूपी यानी कि उत्तर प्रदेश अभ्यर्थियों को प्रशिक्षण हेतु प्रेफरेंस दिया जाएगा। जो भी कैंडिडेट अन्य स्टेट के होते हैं वो अपना सिलेक्शन ले लेते हैं, लेकिन फाइनल सिलेक्शन के बाद वो ज्वाइन नहीं करते हैं। इसलिए जो भी कैंडिडेट यूपी उत्तर प्रदेश के एरिया में आते हैं तो वो उनको प्रेफरेंस दिया जाएगा। सो गाइस एक अपडेट देनी थी। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो पर, तब तक के लिए नमस्कार।